नई नई खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चानल को और चैनल से अबडीट रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें नमस्कार आप देख रहें बलहिंदस्तान में आपकी सब निशिका पांडी रूस और यूक्रेन के बीच यूद्ध चिड़ा हुआ है लगाता है यूक्रेन के हालात बिगड़ते जारे और महीं इसे बीच मध्यप्रदेश के लड़की ने रूस की धरती पर भारत का तिरंगा लहरा है बता दे कि खार के बॉर्डर से 740 किलोमीटर दूर रूस की राजधानी मासकों में विश्व खेल में भारत का नेतिरत कर गोल्ड मेडल जीता और 22 साल के इस गोल्डन बॉई ने इंटरनेशनल लेवल पर ये तीसरा गोल्ड मेडल जीता है आई देखते सुड़ी खासर पो आपको बता दे कि रूस की राजधानी पर भारत का तिरंगा लहराने वाले 22 साल के लड़के ने अब तक 12 मेडल हासिल कर चुका है और वहीं उनकी नजर आप एश्याट गेम्स पर है और टो ड्राइबर पिता की बेटे का इंटरनेशनल खिलाडी बढ़नी तक का सफर आसा सुनील जादव सेना में जाना चाहते थी लेकिन पईस्थितियों के कायर उनका सपना अधूरा रह गया इस सपना उन्होंने अपने बेटे में जिया और घर चलाने के लिए वह आटो चलाने लगी बच्चों को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाया और बेटा रोहित जब आटवी में था तब स्कूर में वुशू सिखाने के लिए कोच आये यही उसकी जिन्दगी का टर्निंग पॉइंट रहा और रोहित ने भी वुशू खेलना शुरू किया वुशू में रोहित की प्रतिवा कोच धर्मेंदर मांची को समझ आ गये और इसके बाद उन्होंने योगीता में गोल्ड मैडल जीत के बाद राष्टिगान बजा तब उतसाहित करने वाला पल था अब एश्याट के ट्रेनिंग के लिए वो नागा लेंड भी जाएंगे वही रोहित के पिता सुनील जाधम ने बताया कि उनका बच्पन से सपना था कि वो सेना में जाए ले रोहित के पितार का कहना है कि बेटे का खेल लगाता निखर रहा था और बारा वर्ष की उमर में ही उसे घर छोड़ना पड़ा वो खुद से जबलपो ट्रेनिंग सेंटर छोड़ने गए हाला कि इतनी से उमर में बेटा अकेल नहीं रह सका और पिता ने किसी तरह समझाया और छोड़ कर आए जितने भी टूर्णामेंट में बेटा गया उस पिता उसके साथ है और बेटे का चैन सेना में भी हो गया और पिता और बेटे दोनों का सबना पूरा हो चुका है तो यह थी बुलहिंदस्तान के कार्सपर्ट एसी खबरों के लिए बने रही बुलहिंद